नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी लोगों का आपके अपने ऑनलाइन इंस्टीट्यूट TargetOn में। मैं एनके सिंह आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं। आशा करूंगा कि आप सभी लोगों की पढ़ाई लिखाई का कार्य बहुत सुचारू रूप से चल रहा होगा और कहीं से किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या या दुविधा आपको नहीं आ रही होगी। कॉन्सेप्ट थ्रू क्वेश्चन की ये जो श्रृंखला चलाई जा रही है, निश्चित रूप से जो लोग भी कंटिन्यूअस वे में इसको पढ़ रहे होंगे, समझ रहे होंगे, उनके अंदर एक नया आत्मविश्वास, एक नई कॉन्फिडेंस, एक नई ऊर्जा जागृत हो रही होगी। मैं एनके सिंह इस कॉन्सेप्ट थ्रू क्वेश्चन सीरीज के माध्यम से पूरे के पूरे बायोलॉजी को कवर करने की कोशिश कर रहा हूं। इस क्रम में आप देखे होंगे कि साइटोलॉजी, डाइजेस्टिव सिस्टम, चाहे ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम, चाहे रिस्पिरेटरी सिस्टम हो, चाहे एंडोक्राइन सिस्टम हो, इन सारे चैप्टर्स को हमने खंगालने की विधिवत कोशिश किया है। इन सारे चैप्टर्स को आप देखेंगे वीडियोस को तो आपको लगेगा कि नहीं, यहीं से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। मेरा प्रयास हमेशा से रहा है कि ऐसे क्वेश्चन जो आपकी परीक्षा में पूछे गए हैं या जिनके पूछे जाने की प्रोबेबिलिटी है, उन सारे क्वेश्चन से आपका आमना सामना करा दूं, ताकि जब आपको प्रश्न पत्र में ये सारे क्वेश्चन दिखें तो आपको किसी भी प्रकार की समस्या ना हो, किसी प्रकार की परेशानी ना हो। आज हम एक नए चैप्टर की शुरुआत करने चल रहे हैं और उस चैप्टर का नाम है नर्वस सिस्टम, उसका नाम है तंत्रिका तंत्र। एक ऐसा तंत्र जो आपके शरीर में सर्वाधिक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। आपका पूरा शरीर कार्य कर रहा हो, लेकिन अगर यह तंत्रिका तंत्र न रहे, अगर यह नर्वस सिस्टम न रहे, तो हम शायद कोई भी एक्टिविटीज न कर पाए। हम जो कुछ भी सोचते हैं, जो कुछ भी हम समझते हैं, जो कुछ भी हम विचार करते हैं, हमारे शरीर के सभी अंगों के मध्य में जो कोऑर्डिनेशन होता है, उन सारे कोऑर्डिनेशन के लिए जिम्मेदार जो तंत्र होता है उसी का नाम है नर्वस सिस्टम, उसी का नाम है तंत्रिका तंत्र। तो आज हम तंत्रिका तंत्र के चुनिंदा प्रश्नों की मदद से पूरे के पूरे चैप्टर को हम देखने का प्रयास करेंगे, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। और जितनी भी बातों को मैं बोर्ड पर लिखूंगा, आप भी कॉपी और पेन को लेकर बैठिएगा और अच्छे तरीके से, विधिवत तरीके से नोट डाउन करते हुए आगे बढ़ेंगे, तभी बात बनेगी, याद रख लीजिएगा। चलिए बिना किसी देरी के आते हैं सीधे क्वेश्चन पर। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, ध्यान दीजिएगा। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है कि मानव मस्तिष्क का वजन कितना होता है। वजन, वजन पूछा गया है, ठीक है। आमतौर पे जब सवाल पूछता है तो ऑप्शन में या तो 1350 या तो 1400 ग्राम देता है, है ना, याद रखना।
सॉरी, या तो 1350 या 1400 ग्राम देता है। लेकिन यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर ऑप्शन में थोड़ा सा बदलाव किया गया है। शरीर के कुल वज़न का लगभग दो परसेंट, शरीर के कुल वज़न का आठ परसेंट, शरीर के कुल वज़न का बारह परसेंट या शरीर के कुल वज़न का लगभग पंद्रह परसेंट, ठीक है। तो एक स्वस्थ मनुष्य के भार के अनुसार मस्तिष्क का जो वज़न होता है वह लगभग कितना होता है, दो परसेंट होता है। तो दो बातें याद रखो गई आपको। पहली बात क्या याद हुई कि मस्तिष्क का वज़न लगभग कितना होता है, 1350 से लेकर 1350 से लेकर 1400 ग्राम के मध्य में होता है। दूसरी बात आपको याद हो गई, यह शरीर के भार का लगभग दो परसेंट हिस्सा होता है। तीसरी बात याद रख लेना, मस्तिष्क को सुरक्षा प्रदान करने वाला अस्थियों का जो खोल होता है इसे हम क्रेनियम कहते हैं। क्रेनियम। क्वेश्चन अगर पूछा जाएगा कि ऐसी कौन सी अस्थियों की खोल है, ऐसी कौन सी बोन की खोल है जो हमारे मस्तिष्क को सुरक्षा प्रदान करती है, तो आप उत्तर करेंगे क्रेनियम। और क्रेनियम के अंतर्गत टोटल आठ अस्थियाँ आती हैं। ये पूरा क्रेनियम है और क्रेनियम के अंतर्गत टोटल अगर पूछा जाए कि कितनी अस्थियाँ पाई जाती हैं तो आप उत्तर करेंगे आठ। और याद रख लेना, अगर क्वेश्चन ये पूछ दिया जाए कि मस्तिष्क को सुरक्षा प्रदान करने वाली झिल्ली का नाम क्या है, तो आप उत्तर करेंगे मस्तिष्क को सुरक्षा प्रदान करने वाली झिल्ली का नाम है मेनिंजस। क्या नाम है? मेनिंजस। और इसी मेनिंजस नामक झिल्ली में जब सूजन आ जाता है तो उसी में लगा दीजिएगा क्या? आइटिस। क्या लगा दीजिएगा? आइटिस, यानी कि रोग हो जाता है मेनिंजाइटिस। अगर कहीं भी लास्ट में आइटिस लग गया तो याद रख लीजिएगा वहाँ पर संक्रमण हुआ होगा, वहाँ पर सूजन हुआ होगा, वहाँ पर इंफेक्शन हुआ होगा। जैसे राइनाइटिस, जैसे कि मेनिंजाइटिस, है ना। तो कहीं भी अगर आइटिस लग गया तो इसका मतलब है कि वहाँ पे संक्रमण हुआ होगा। तो ये पहले क्वेश्चन का उत्तर हमारा कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। और साथ में मैंने दिया है लगभग पाँच फैक्ट, वो पाँच फैक्ट मस्तिष्क से संबंधित है, ये आपको याद होना चाहिए। चलिए क्वेश्चन नंबर दो पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर दो को देखेंगे। क्वेश्चन नंबर दो दिया गया है, मानव मस्तिष्क का वह कौन सा भाग है जो कि बुद्धि, आईक्यू लेवल और स्मृति, यानी कि जहाँ पर आपको मैं कह रहा हूँ याद कीजिए, याद कीजिए, और आप याद कर रहे हैं, और भावनाओं का केंद्र होता है, है ना। ऐसा मस्तिष्क का कौन सा हिस्सा है? मस्तिष्क के कई हिस्से होते हैं ना, मस्तिष्क के कई हिस्से होते हैं और उनके अलग-अलग कार्य होते हैं। मस्तिष्क के कई हिस्से होते हैं और उनके अलग-अलग कार्य होते हैं, और ये अलग-अलग कार्य और अलग-अलग हिस्से आपकी परीक्षा में प्रश्न के रूप में पूछे जाते हैं। तो थोड़ा सा हम आते हैं एक चार्ट पर और उस चार्ट की सहायता से पूरा मैं आपको समझाने का प्रयास कर रहा हूं। याद रख लेना, ये चार्ट आपकी परीक्षा के लिए बहुत महत्वपूर्ण है और यहां से लगभग 50 से अधिक सवाल पूछे जा सकते हैं या पूछे गए हैं, तो इस वजह से इसको समझने का प्रयास करिएगा। मस्तिष्क के विषय में हमने आपको क्या बताया? मस्तिष्क के विषय में मैंने आपको बताया क्रेनियम इसको सुरक्षा प्रदान करती है और इसके चारों ओर एक झिल्ली पाई जाती है जिसको मेनिंजस कहते हैं। क्या बोलते हैं? मेनिंजस। अब ध्यान समझना, वजन 1350 से 1400 ग्राम आप बोलेंगे। ये जो मस्तिष्क होता है, इस मस्तिष्क के तीन हिस्से होते हैं। मस्तिष्क तीन हिस्सों में बटी हुई संरचना होती है। एक इसका होता है अग्र मस्तिष्क, अग्र मस्तिष्क कहते हैं, अग्र मस्तिष्क, और अग्र मस्तिष्क को हम बेसिकली फोर ब्रेन कहते हैं। याद रख लेना, इसे हम क्या कहते हैं? इसे हम कहते हैं फोर ब्रेन। और दूसरा जो होता है इसे हम कहते हैं मध्य मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क, और मध्य मस्तिष्क को याद रख लेना, इसे मिड ब्रेन कहा जाता है, इसे मिड ब्रेन कहते हैं। और तीसरा जो मस्तिष्क का हिस्सा होता है इसे हम पश्च मस्तिष्क के नाम से जानते हैं, इसे हम पश्च मस्तिष्क के नाम से जानते हैं, या इसे हम हिंड ब्रेन कहते हैं, या इसे हम क्या बोलते हैं भाई? हिंड ब्रेन। अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क, पश्च मस्तिष्क, ये तीन हिस्सों में हमारा मस्तिष्क बटा होता है। अब इसके भी अलग अलग भाग हैं, ध्यान से समझते रहना। अब इसके भी अलग अलग भाग हैं। अग्र मस्तिष्क को अगर मोटे तौर पे बांटा जाए तो तीन हिस्से याद रख लेना। एक याद रख लेना सेरिब्रम, सेरिब्रम, सेरिब्रम पहला हिस्सा सेरिब्रम। दूसरा हिस्सा याद रख लेना थैलेमस, याद रखना थैलेमस। और तीसरा हिस्सा याद रख लेना हाइपोथैलेमस, तीसरा हिस्सा याद रखना हाइपोथैलेमस। ये तीन ऐसे हिस्से हैं जिनसे सवाल आपकी परीक्षा में बहुत बार पूछे जाते हैं और अभी आगे क्वेश्चन आपको मिलेंगे भी, तो आपका एक अच्छा रिवीजन भी होता चलेगा। मैंने क्या कहा, अग्र मस्तिष्क के मोटे तौर पे कितने हिस्से होते हैं? सेरिब्रम। आमतौर पे अग्र मस्तिष्क के दो हिस्से होते हैं, एक सेरिब्रम और दूसरा डायनसेफेलॉन। और डायनसेफेलॉन के ये थैलेमस और हाइपोथैलेमस हिस्से होते हैं। तो आपको मोटे तौर पे याद रखना है कि अग्र मस्तिष्क के ये तीन हिस्से होते हैं। अब क्वेश्चन देखिएगा क्या पूछेगा। क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा ये कि आप ये बताइए कि मस्तिष्क का सबसे बड़ा हिस्सा कौन सा है। तो आप बताएंगे मस्तिष्क का सबसे बड़ा हिस्सा जो होता है, सबसे बड़ा हिस्सा कौन होता है? सेरिब्रम। पूरे मस्तिष्क का लगभग दो बटा तीन हिस्सा, पूरे मस्तिष्क का लगभग दो बटे तीन हिस्सा अकेले कौन कवर करता है? ये सेरिब्रम कवर करता है। अकेले कौन कवर करता है? ये सेरिब्रम करता है। तो अगर पूछा जाए हमारे मस्तिष्क का सबसे बड़ा हिस्सा, सबसे बड़ा पार्ट कौन है, तो आप कहेंगे सेरिब्रम होता है। और सेरिब्रम का कार्य सुनिए, सेरिब्रम का कार्य याद रख लेना, इसका कार्य है बुद्धिमत्ता।
बुद्धिमत्ता, स्मृति स्मृति, चिंतन चिंतन का यह केंद्र बिंदु होता है, चिंतन का केंद्र बिंदु होता है। यानी कि जो कुछ भी हमारी बुद्धि है ना, कहते हैं कि वो मूर्ख है, वो बड़ा बुद्धिमान है। तो हम मस्तिष्क के किस हिस्से की बात कर रहे हैं? सेरिब्रम की बात कर रहे हैं। आईक्यू लेवल को निर्धारित कौन करता है? सेरिब्रम। कहते हैं व्यक्ति का ललाट बहुत चमक रहा है, व्यक्ति बड़ा बुद्धिमान है, इसका मतलब हम सेरिब्रम की बात कर रहे हैं। हम जो कुछ भी पढ़ रहे हैं और जो आप पढ़ रहे हैं, जो आप याद कर रहे हैं, जो आपकी स्मृति में सेव हो रहा है, वह कहां पे सेव हो रहा है? मस्तिष्क किस हिस्से में सेव हो रहा है? वह सेरिब्रम में सेव हो रहा है। हम दो प्लस दो का जो चिंतन करते हैं कि ये दो प्लस दो चार हो गया है ना, दो गुणे दो कितना हो गया, ये चार हो गया, तो ये जो चिंतन हम कर रहे हैं यह भी कौन कोऑर्डिनेट करता है? यह भी सेरिब्रम करता है। तो सेरिब्रम का ये तीन कार्य, उत्तर आपको मिल गया है। जो क्वेश्चन आपका पूछा गया था उत्तर आपको मिल गया है। उत्तर हमारा क्या होगा? उत्तर हमारा होगा सेरिब्रम, क्योंकि यही हमारी बुद्धि और यही हमारी स्मृति और यही हमारे भावनाओं का केंद्र होता है। लेकिन अभी कहानी बाकी है मेरे दोस्त, और वो कहानी क्या है? थैलेमस का। थैलेमस को देखिएगा, थैलेमस का कार्य क्या होता है? थैलेमस का कार्य ये होता है कि यह ठंडा, यह ठंडा, यह गर्म और यह दर्द की अनुभूति कराता है। यानी कि किसी भी चीज को हम टच करते हैं, छूते हैं और हमें यह अनुभूति होती है कि यह ठंडा है, ये गर्म है, ये दर्द है, दर्द की अनुभूति होती है, तो यह थैलेमस वाला हिस्सा करता है। हम पीटते हैं किसी को, वो बेचारा दर्द से कराहता है, वह थैलेमस वाले हिस्से को हम प्रभावित करते हैं। Hypothalamus, very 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 important, सवाल सबसे ज्यादा पूछा जाता है हाइपोथैलेमस से। हाइपोथैलेमस का कार्य क्या है, ध्यान दीजिएगा। हाइपोथैलेमस का कार्य क्या होता है, ध्यान से देखने का प्रयास करिएगा। सबसे पहले होता है प्यार, और प्यार के बाद हमको मिलती है क्या? खुशी। और जब खुशी मिलती है तो इतनी खुशी मिलती है कि हमें प्यास नहीं लगती, हमें क्या नहीं लगती? भूख नहीं लगती। और भूख प्यास जब चली जाती है तो धीरे-धीरे हमारा हार्मोन डिसबैलेंस हो जाता है। हार्मोन डिसबैलेंस हो जाता है तो धीरे-धीरे ताप पर जो नियंत्रण रहता है वह ताप पर नियंत्रण नहीं हो पाता। अब हमारा शरीर जो है धीरे-धीरे फीवर, बुखार होने लगेगा। अब बुखार होने लगेगा तो धीरे-धीरे हमको गुस्सा आने लगेगी, और गुस्सा आने के बाद भी अगर बातचीत हो रही है तो धीरे-धीरे हमको क्या हो जाएगी? हमको घृणा हो जाएगी। तो जो प्यार की कहानी स्टार्ट हुई थी उसका अंत क्या है? उसका अंत है घृणा। यहां पे मैं प्यार की कहानी का क्रमवार चरणबद्ध, चरणबद्ध जो है मैं तरीका नहीं बता रहा हूं, मैं आपको यह बताने की कोशिश कर रहा हूं कि प्यार पर, खुशी पर, प्यास पर, भूख पर, हार्मोन नियंत्रण पर, ताप नियंत्रण पर, गुस्सा पर, घृणा पर यह नियंत्रण कौन स्थापित करता है? हाइपोथैलेमस करता है। हाइपोथैलेमस वह हिस्सा होता है जो भूख पर, प्यास पर, हार्मोन को भी कंट्रोल करता है। एक बार क्वेश्चन पूछा गया था कि मास्टर ऑफ मास्टर ग्लैंड कौन है? मास्टर ग्लैंड तो पीयूष ग्रंथि होती है, लेकिन मास्टर का भी मास्टर कौन है, यानी कि प्रिंसिपल कौन है जो हार्मोन पर नियंत्रित करता है, उस पर कौन नियंत्रण स्थापित करता है? हाइपोथैलेमस। पीयूष ग्रंथि अन्य ग्रंथियों पर नियंत्रण रखती है, लेकिन पीयूष ग्रंथि पर अपना नियंत्रण ये हाइपोथैलेमस स्थापित करता है। इस बात को आपको जानना है। मध्य मस्तिष्क को जाने दीजिएगा, ठीक है, अभी क्या है इसका कार्य मैं बात करूंगा, ठीक है। इसके बाद याद रखना पश्च मस्तिष्क पे आ जाते हैं फटाक से। पश्च मस्तिष्क के दो हिस्से हैं। पश्च मस्तिष्क के कितने हिस्से होते हैं? दो हिस्से होते हैं। पहला हिस्सा जो होता है, इस पहले हिस्से को हम सेरिबेलम कहते हैं। पहला जो हिस्सा होता है इसको हम सेरिबेलम कहते हैं, और दूसरा जो हिस्सा होता है इस दूसरे हिस्से को हम मेडुला ऑब्लांगेटा कहते हैं। दूसरे हिस्से को हम क्या कहते हैं? दूसरे हिस्से को मेडुला ऑब्लांगेटा कहते हैं। मेडुला ऑब्लांगेटा और क्या है भाई? सेरिबेलम। मेडुला ऑब्लांगेटा और क्या है? सेरिबेलम। सेरिबेलम का कार्य क्या होता है? सेरिबेलम का कार्य होता है संतुलन स्थापित करने का। सेरिबेलम का कार्य क्या होता है? सेरिबेलम का कार्य होता है संतुलन स्थापित करना, संतुलन स्थापित करना, संतुलन स्थापित करना, यह सेरिबेलम का कार्य होता है। कब संतुलन स्थापित करना? जब हम चल रहे हैं, दौड़ रहे हैं, नाच रहे हैं, गा रहे हैं, हम चलते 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 छत पर हैं, और जब हम चल रहे हैं किनारे पर पहुंचे तो हमारा पैर रुक गया। हमारे ब्रेन और हमारे पैरों के बीच में यह संतुलन है। मेरा ब्रेन कह रहा है ये ये चीज लिखिए और हमारा हाथ लिख रहा है। इस ब्रेन और हाथों के बीच में संतुलन है। जब हम खेल रहे होते हैं, जब हम नाच रहे होते हैं, तो जब भी हम संतुलन की स्थिति में आते हैं तो वो संतुलन की स्थिति में बनाने का कार्य कौन करता है? सेरिबेलम करता है। इस बात को याद रखना। मेडुला ऑब्लांगेटा के विषय में याद रख लेना। मेडुला ऑब्लांगेटा याद रख लेना, यह अनैच्छिक क्रियाओं पर अपना नियंत्रण स्थापित करता है। अनैच्छिक क्रियाओं पर अपना नियंत्रण स्थापित करता है। अनैच्छिक क्रियाओं का मतलब क्या है? अनैच्छिक क्रियाओं का मतलब जैसे उल्टी आना, जैसे क्या पलक का झपकना, जैसे क्या हृदय का धड़कना, जैसे क्या पाचन की क्रिया, जैसे क्या क्रमाकुंचन की गति, है ना। ये जितनी भी अनैच्छिक क्रियाएं होती हैं उन सारे अनैच्छिक क्रियाओं पर नियंत्रण स्थापित कौन करता है? तो ये मेडुला ऑब्लांगेटा करता है। बड़ा ही महत्वपूर्ण सवाल बनता है यहां से। और एक सवाल और बनता है कि ऐसा कौन सा हिस्सा है जो ब्रेन को स्पाइनल कॉर्ड यानी कि मेरुरज्जु से कन्वर्ट, मेरुरज्जु से कनेक्ट करता है? तो याद रख लेना, ब्रेन को स्पाइनल कॉर्ड, मस्तिष्क को मेरुरज्जु से, जोड़ने वाली जो जंक्शन है, जो हिस्सा है, वह मेडुला ऑब्लागेटा होता है। पश्च मस्तिष्क है ना, अगर आप देखेंगे इस फिगर में तो ये मेडुला ऑब्लागेटा है, ये मेडुला ऑब्लागेटा है ना, और यहीं से स्पाइनल कॉर्ड शुरू हो जाता है और यहीं से ब्रेन। तो यही क्वेश्चन पूछा जाता है कि वह कौन सा हिस्सा है जो हमारे ब्रेन को स्पाइनल कॉर्ड से जोड़ता है, तो मेडुला ऑब्लागेटा है, ठीक है। तो ये पूरी कहानी थी जो हमको बतानी थी, जो आपको पता होनी चाहिए। और मध्य मस्तिष्क का याद रख लेना, मध्य मस्तिष्क जो है यह दृष्टि क्षमता, यह क्या करता है, यह दृष्टि क्षमता और श्रवण क्षमता पर नियंत्रण स्थापित करता है। दृष्टि क्षमता और श्रवण क्षमता पर नियंत्रण स्थापित कौन करता है, तो वह मध्य मस्तिष्क करता है। तो शायद उत्तर आपको मिल गया होगा। उत्तर पहले क्वेश्चन का क्या है, पहले क्वेश्चन का उत्तर होगा हमारा सेरिबम, सेरिबम, ठीक है। कार्पस कोलाइसम क्या होता है, ठीक है, एक बात समझिएगा, कार्पस कोलाइसम क्या है। हमारा ब्रेन जो है यह दो हिस्सों में बटा होता है। हमारा ब्रेन दो हिस्सों में बटा होता है, केवल हमारा ब्रेन नहीं बल्कि पूरा शरीर ही हमारा दो हिस्सों में बटा होता है। तो याद रखने का <clears throat> प्रयास करिएगा कि ये ब्रेन का लेफ्ट वाला हिस्सा और ये ब्रेन का राइट वाला हिस्सा है, है ना। ब्रेन का ये लेफ्ट वाला हिस्सा है और ब्रेन का यह राइट वाला हिस्सा है। तो ये बीच में जो संरचना जो इनको आपस में ज्वाइंट करती है, उसी संरचना का नाम क्या है, उसी संरचना का नाम है कार्पस कोलाइसम। तो कार्पस कोलाइसम वह संरचना होती है जो हमारे ब्रेन के दोनों भागों को आपस में जोड़ने का कार्य करती है। ये आपको याद होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन देखिएगा। क्वेश्चन नंबर तीन क्या दिया गया है? क्वेश्चन नंबर तीन दिया गया है कि मनुष्य में मनुष्य में ताप नियमन किस अंग के द्वारा नियंत्रित किया जाता है? यकृत, हाइपोथैलेमस, हृदय या फेफड़ा? तो अभी पीछे मैंने बताया है कि हमने पढ़ाया है आपको क्या, हाइपोथैलेमस, है ना, कि हाइपोथैलेमस ही वह हिस्सा होता है जो हमारे शरीर में ताप को नियंत्रित करने में सर्वाधिक महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। और याद रख लेना, यकृत मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि होती है, इसको भी आप याद रखे ही होंगे, याद ही होगा। और याद रख लेना, यकृत के चारों ओर पाई जाने वाली जो झिल्ली होती है इसे पेरिकार्डियम कहते हैं, और फेफड़े के चारों ओर पाई जाने वाली जो झिल्ली होती है इसे प्लूरा कहते हैं, प्लूरा कहते हैं, प्लूरा कहते हैं, ठीक है। तो ताप नियंत्रण में सर्वाधिक महत्वपूर्ण भूमिका कौन निभाएगा? हाइपोथैलेमस। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे। अगले क्वेश्चन पे देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि श्वसन का नियंत्रण, मस्तिष्क के किस भाग से किया जाता है? श्वसन का नियंत्रण, श्वसन का नियंत्रण मस्तिष्क के किस भाग से किया जाता है? तो हमने आपको बताने का प्रयास किया कि जितनी भी अनैच्छिक क्रियाएं होती हैं, चाहे उल्टी आना, चाहे पलक का झपकना, ठीक है, पलक झपकना, चाहे पलक का झपकना, चाहे याद रख लेना श्वसन की क्रिया, चाहे श्वसन की क्रिया, चाहे क्रमाकुंचन गति। क्रमाकुंचन गति समझते हैं? क्रमाकुंचन गति का मतलब होता है वह गति जिस गति से भोजन हमारे आहार नाल में आगे बढ़ता है, वह गति, ठीक है, याद रख लेना, वह गति जिसमें आहार नाल धीरे धीरे आगे बढ़ता है भोजन, उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं क्रमाकुंचन गति। तो क्रमाकुंचन गति, चाहे श्वसन, चाहे पलक का झपकना, चाहे उल्टी आना, ठीक है, चाहे हृदय का स्पंदन, ठीक है, चाहे हृदय का स्पंदन, ये सारी की सारी एक्टिविटी को कंट्रोल करने वाला जो मस्तिष्क का अंग होता है, इसे हम मेडुला ऑब्लांगेटा कहते हैं। तो मेडुला ऑब्लांगेटा यह हमारे मस्तिष्क का पश्च, हमारे पश्च मस्तिष्क का हिस्सा होता है, पहली बात। यह हमारे हिंड ब्रेन का हिस्सा होता है, पहली बात। पश्च मस्तिष्क का हिस्सा होता है, पहली बात। और दूसरी बात यह है कि यह वह हिस्सा होता है जो ब्रेन को स्पाइनल कॉर्ड से जोड़ने का प्रयास करता है, जो ब्रेन को स्पाइनल कॉर्ड से जोड़ने का प्रयास करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर चलते हैं पांच। क्वेश्चन नंबर पांच को देखेंगे। क्वेश्चन नंबर पांच दिया गया है कि ईईजी से जिस अंग की कार्य प्रणाली प्रकट होती है वह क्या होता है? जवाब देंगे। ईईजी से जिस अंग की कार्य प्रणाली प्रकट होती है उसे हम क्या कहते हैं? याद रख लेना, आपको एग्जामिनर दो जगहों पे कंफ्यूज करता है। एक पूछता है कि ईसीजी और एक पूछता है ईईजी। यही आपकी परीक्षा में प्रश्न के रूप में जब आते हैं तो आप वहां पर कंफ्यूज होते हैं, ठीक है, ध्यान से समझना। ये जो ईसीजी है, ईसीजी इसे हम कहते हैं, इसका पूरा नाम है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, ठीक है, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। और जो ईईजी होता है इसे हम कहते हैं इलेक्ट्रो इंसिफेलो, इलेक्ट्रो इंसिफेलोग्राम इसको कहते हैं, है ना। याद रखना, अब मेरी बात को ध्यान समझना। हमारे पूरे शरीर में केवल दो ऐसे अंग होते हैं जिनके अंदर यह क्षमता होती है, जिनके अंदर यह औकात होती है कि वह इलेक्ट्रिक इंपल्स को जनरेट करते हैं, वह विद्युत आवेग को उत्पन्न करते हैं। एक हमारा मस्तिष्क है और दूसरा हमारा हृदय है। हमारा मस्तिष्क और हमारा हृदय यह विद्युत आवेगों को क्या करते हैं, उत्पन्न करते हैं। तो याद रख लेना, अगर कार्डियो शब्द लग गया तो कार्डियो का मतलब ही होता है क्या, हृदय। इस तरीके से याद करने का प्रयास करिए। सी का मतलब है क्या, कार्डियो, और कार्डियो का मतलब क्या होता है, हृदय। तो ईसीजी का संबंध हमेशा किससे होगा, हृदय से होगा। इसी वजह से तो विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत हम हृदय का अध्ययन करते हैं उसे हम क्या कहते हैं, कार्डियोलॉजी कहते हैं, कार्डियोलॉजी कहते हैं। और जब आप कहते हैं कार्डियोलॉजिस्ट, तो कार्डियोलॉजिस्ट का मतलब ही क्या होता है, हृदय विशेषज्ञ। कार्डियोलॉजिस्ट का मतलब क्या होता है, कार्डियोलॉजिस्ट का मतलब होता है हृदय विशेषज्ञ। तो यहां पर याद रख लेना कि ईईजी का संबंध होता है किससे, मस्तिष्क से। मस्तिष्क से उत्पन्न होने वाले विद्युत आवेगों को ईईजी के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है और हृदय के द्वारा उत्पन्न विद्युत आवेगों को ईसीजी के माध्यम से प्रदर्शित किया जाता है। ये दोनों के दोनों सवाल आपकी परीक्षा में पूछे जाते हैं, इनको आपको ध्यान में रखना है। कान से संबंधित याद रखना कि कान में तीन अस्थियां पाई जाती हैं, इनका नाम होता है यम आई एस। इनका नाम होता है यम से क्या होता है, मैलियस, ठीक है, यम से मैलियस, आई से इनकस, इनकस, यस से क्या होता है, यस से स्टेपीज होता है, यस से क्या होता है, यस से स्टेपीज होता है। ये वही स्टेपीज या स्टेप्स है जो मानव शरीर में पाई जाने वाली सबसे छोटी अस्थि के रूप में काउंट किया जाता है। अगर पूछा जाए कि मानव शरीर में पाई जाने वाली सबसे छोटी अस्थि कौन सी है, तो सबसे छोटी अस्थि स्टेपीज होती है या स्टेप्स होती है, यह आपको याद रखना है, ठीक है। और यकृत के अंदर सबसे ज्यादा यह क्षमता पाई जाती है कि अगर यकृत का कोई हिस्सा जख्मी होता है, चोटिल होता है, कोई कोशिका प्रभावित होती है, तो सबसे तेजी के साथ में रिकवर करने की क्षमता यकृत में होती है, याद रख लेना। सबसे तेजी के साथ में कौन सी कोशिका रिकवर कर सकती है, यकृत कोशिका। और सबसे कम तेजी के साथ में कौन सी कोशिका रिकवर कर सकती है, तंत्रिका कोशिका, ब्रेन की कोशिका या स्पाइनल की कोशिका। याद रख लेना, तंत्रिका कोशिका में अगर चोट लगी तो वह जल्दी से रिकवर नहीं होगा। इसी वजह से जब ब्रेन में चोट लगती है तो रिकवर होने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है, याद रख लेना। अब आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
क्वेश्चन नंबर छह क्या है कि मेरुरज्जु का कार्य क्या होता है? मस्तिष्क से आने वाले उद्दीपनों को संवहन करना, प्रतिवर्ती क्रियाओं का समन्वय एवं नियंत्रण करना, या ऑप्शन सी में दिया गया है केवल ए, या ऑप्शन डी में दिया गया है ए तथा बी। यहां पे दिया गया है मेरुरज्जु के कार्य कौन से हैं, स्पाइनल कॉर्ड के कार्य कौन से हैं। ध्यान से मेरी बात को समझना, स्पाइनल कॉर्ड कहां पर है, मेरुरज्जु कहां पर है, ठीक है, ध्यान से समझना। <clears throat> स्पाइनल कॉर्ड कहां से है, ये हमारा स्पाइनल कॉर्ड, ये हमारा स्पाइनल कॉर्ड, स्पाइनल कॉर्ड यानी कि मेरुरज्जु, और ये हमारा ब्रेन, ठीक है। अब यहीं से जुड़ा होता है हमारे दोनों पैर, ठीक है, और ये हमारे दोनों हाथ, ध्यान समझना। अब पैर के नीचे कोई भी पिन या किल आया तो उस पिन या किल से चुभने के पश्चात ये सूचनाएं इस पैर की तंत्रिकाओं के माध्यम से किसके पास जाती है, स्पाइनल के पास जाती है। स्पाइनल इसको ब्रेन के पास भेजता है। पुनः ब्रेन विचार करके स्पाइनल कॉर्ड को यह सूचना भेजता है कि पैर को हटाओ। पुनः यह सूचना पैर की कोशिकाओं के पास जाती है, हम पैर को हटा लेते हैं। यानी कि कहने का मतलब यह है कि यह स्पाइनल कॉर्ड एक ऐसी संरचना होती है, यह मेरुरज्जु ये ऐसी संरचना होती है जो मस्तिष्क से आने वाले एवं जाने वाले उद्दीपनों का क्या करती है, संवहन करती है। अंगों से जो भी सूचनाएं उसको मिलती हैं वह मस्तिष्क तक उसको पहुंचा देती है, और मस्तिष्क से जो भी सूचना मिलती है उसको वह अंगों तक पहुंचा देती है। यानी कि कुल मिलाकर यह एक सेतु का कार्य करती है कि जो भी उसको सूचना मिल रही है उन सूचनाओं को वह ब्रेन तक या अंगों तक पहुंचाने का एक माध्यम है। दूसरी बात सुनना, यह प्रतिवर्ती क्रियाओं का समन्वय एवं नियंत्रण भी करती है। ए और बी दोनों सही है। प्रतिवर्ती क्रिया कौन सी क्रिया होती है? प्रतिवर्ती क्रिया ऐसी क्रिया होती है जिसकी खोज करने वाले वैज्ञानिक का नाम है मार्सेल हॉल। क्या नाम है? मार्सेल हॉल ने प्रतिवर्ती क्रियाओं की खोज किया था। और प्रतिवर्ती क्रियाएं ऐसी क्रियाएं होती हैं जो मस्तिष्क के आदेशों पर निर्भर नहीं होती हैं, ठीक है, जो मस्तिष्क के आदेशों पर निर्भर नहीं होती हैं, मस्तिष्क के आदेशों पर निर्भर नहीं होती हैं। यानी कि हमारे शरीर में कुछ ऐसी भी एक्टिविटी हो जाती है जो हम चाहते नहीं है लेकिन बावजूद इसके हो जाती है, तो याद रख लेना ऐसी क्रियाओं को प्रतिवर्ती क्रिया कहते हैं। जैसे अगर बम दग गया, ब्लास्ट कर गया, तो बम ब्लास्ट करने के बाद हम ये सोचते नहीं है कि चौंके कि ना चौंके, हम चौंक जाते हैं। ये कौन सी क्रिया है? ये प्रतिवर्ती क्रिया है।
बात समझ में आ रही है? अगर कोई भी दरवाजे के पीछे छिपा हुआ है, आप जैसे ही दरवाजे के साथ में एंट्री करते हैं, कोई कहता है, हो, और आप डर जाते हैं, चौंक जाते हैं। ये क्या है? प्रतिवर्ती क्रिया है। सांप आपको दिखा नहीं, आप उछल गए, भले ही वह रस्सी है, यह क्या उनसी क्रिया है? प्रतिवर्ती क्रिया है। बात समझ में आ रही है? तो ऐसी क्रिया, ऐसी एक्टिविटी जिसपे आप विचार नहीं करते हैं कि यह रस्सी था कि सांप था कि पानी वाला सांप था कि किंग कोबरा था, आप ये सोच नहीं रहे हैं। आप कहें पहले पीछे भगते हैं, बाद में देखेंगे कौन सा सांप है। तो ये कौन सी क्रिया होती है? यह प्रतिवर्ती क्रिया का एक बेहतरीन एग्जाम्पल होता है। याद रखना यहां पे कि प्रतिवर्ती क्रियाओं का जो भी नियंत्रण और समन्वय होता है वह सब कुछ किसके द्वारा किया जाता है? वह सब कुछ स्पाइनल कॉर्ड के द्वारा किया जाता है, मेरुरज्जु के द्वारा किया जाता है। जितनी भी प्रतिवर्ती क्रियाएं होती हैं वह मेरुरज्जु के द्वारा ही संपादित किया जाता है, स्पाइनल कॉर्ड के द्वारा ही किया जाता है। और यहां पे याद रखना, प्रतिवर्ती क्रियाओं की खोज किसने किया था? तो मार्शल हॉल ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सात, मानव के मेरुदंड में तंत्रिका के कितने युग्म पाए जाते हैं? बारह, इकतीस, तेरह, तैतीस। ठीक है, तो आपको मैंने क्या पढ़ाया है? मैंने आपको पढ़ाया है कि ये जो परिधीय तंत्रिका तंत्र होता है, यह परिधीय तंत्रिका तंत्र दो प्रकार का होता है। एक होता है जिसको आप बोलते हैं क्रेनियल तंत्रिका तंत्र, यानी कि कपालीय तंत्रिका तंत्र, ठीक है, क्रेनियल। और दूसरा होता है स्पाइनल, स्पाइनल ध्यान से समझना, यानी कि मेरुरज्जु परिधीय तंत्रिका तंत्र। दो प्रकार का होता है परिधीय, जिसको आप पीएनएस कहते हैं। भाई पीएनएस का मतलब क्या है? Peripheral nervous system. Peripheral nervous system, peripheral nervous system दो चीजों से मिलकर बना होता है, एक क्रेनियल, एक कपाली और दूसरा मेरुरज्जी। तो 12 जोड़ी क्रेनियल होती हैं और 31 जोड़ी क्या होती हैं? स्पाइनल होती हैं। 12 जोड़ी पेयर में जब भी ये पाई जाएंगी, याद रखना यह जोड़ी में पाई जाती हैं, तो ये स्पाइनल कॉर्ड है और ये हमारा ब्रेन है। तो ब्रेन से कितनी निकलती हैं? 12, और मेरुरज्जु से कितनी निकलती हैं? 31। कितनी निकलती हैं? 31। और ये 31 निकलकर शरीर के विभिन्न हिस्सों में गई होती हैं और ये 12 निकलकर शरीर के विभिन्न हिस्सों में गई होती हैं। तो मस्तिष्क से 12 युग्म निकलते हैं तंत्रिकाओं के और मेरुरज्जु से 31 युग्म निकलते हैं, और जो मिलकर परिधीय तंत्रिका तंत्र यानी कि पीएनएस का निर्माण करते हैं। सही उत्तर हमारा क्या होगा? सही उत्तर हमारा होगा ऑप्शन नंबर ए। सही उत्तर हमारा क्या होगा? सही उत्तर होगा हमारा option number A. Next question, question number आठ।
क्वेश्चन नंबर आठ को देखेंगे। क्वेश्चन नंबर आठ दिया गया है कि मस्तिष्क में कम ऑक्सीजन की आपूर्ति के कारण क्या होता है। अगर <clears throat> मस्तिष्क में कम ऑक्सीजन हो रहा है तो उसे मस्तिष्क हाइपोक्सिया कहते हैं विज्ञान की भाषा में, या मस्तिष्क भ्रम कहते हैं, या मस्तिष्क शोध कहते हैं, या फिर प्रमस्तिष्क एडिमा कहते हैं। यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है। <coughs> चार ऑप्शन दिया गया है। कम ऑक्सीजन, याद रख लेना, शरीर के किसी भी अंग को, किसी भी हिस्से को ऑक्सीजन थोड़ा सा कम मिलेगा, चलेगा, लेकिन अगर मस्तिष्क को अगर कम ऑक्सीजन मिला तो वो सो जाएगा। बचपन में बच्चे ज्यादा क्यों सोते हैं? बचपन में बच्चे ज्यादा इसी वजह से सोते हैं क्योंकि जैसे ही वो आंख खोलते हैं वो सब कुछ दुनिया में सीखते ही रहते हैं। ये पंखा है, ये टीवी है, ये मामा है, ये चाची है, ये पापा है, ये मम्मी है, सब उसको पहचान करवाया जाता है। और जब उसका ग्लूकोज समाप्त हो जाता है तो वो क्या करता है, वो सो जाता है। इसी वजह से बच्चों में हमेशा ग्लूकोज की कमी रहने की वजह से वो ज्यादा सोते हैं। याद रख लेना, मस्तिष्क में जो कम ऑक्सीजन की कमी हुई तो उसे हम कहते हैं मस्तिष्क हाइपोक्सिया, और यही इसी की पराकाष्ठा जब पार हो जाती है तो उसी को हम कहते हैं ब्रेन हैमरेज। तो ब्रेन हैमरेज या मस्तिष्क हाइपोक्सिया, याद रख लेना, हाइपो का मतलब ही होता है क्या, कमी। मैंने आपको बताया था कि कमी अगर हो गया तो हाइपो का मतलब होता है कमी और हाइपर का मतलब क्या होता है, अधिकता। तो इस बात को आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ देखिएगा, ये सीडीपी से भी संबंधित सवाल है। आपने सीडीपी में भी पढ़ा होगा, डिसलेक्सिया बीमारी निम्नलिखित में से किस अंग से संबंधित होता है। आपने एक फिल्म आई थी आमिर खान की, तारे जमीन पर, है ना, उसमें एक कैरेक्टर रहता था और वो कैरेक्टर के साथ में समस्या ये थी कि वो चीजों को जल्दी से समझ नहीं पाता था, और खास करके कोई भी लिखी हुई चीज है तो उस लिखी हुई चीज को, मानव निर्मित जो चीज होती लिखी रहती है, उसको पढ़ने में उसको समस्या होती है। तो इसी को विज्ञान की भाषा में क्या कहते हैं, डिसलेक्सिया। और डिसलेक्सिया में मस्तिष्क प्रभावित होता है। इस बीमारी को दूर भी किया जा सकता है, लेकिन रोगी के साथ में, पीड़ित के साथ में हमें अच्छे तरीके से समय गुजारना पड़ेगा, उसको एक अच्छा एनवायरनमेंट देना पड़ेगा, उसके साथ में अच्छे तरीके से घुलना मिलना पड़ेगा, ठीक है। तो बस केवल समस्या ये होती है कि जो कुछ भी वो लिखा रहता है उसको लिखने हुए, लिखी हुई चीज में उसको समझने में बड़ी समस्या होती है। आम स्टूडेंट जैसे समझ लेता है वह उस तरीके से नहीं समझता है, है ना। तो उसको आकृतियों के माध्यम से, उसको एग्जाम्पल के माध्यम से, उसको बाहरी वातावरण में हो रही घटनाओं के माध्यम से अगर समझाया जाए तो वह भी सामान्य मनुष्य की तरह आसानी से समझ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ के बाद क्वेश्चन नंबर दस को देखिएगा।
क्वेश्चन नंबर दस दिया गया है कि निम्नलिखित में से सुमेल कीजिए, ठीक है। आशा करूँगा कि आपको दिख रहा होगा, फिर भी मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ, ठीक है, जूम कर देता हूँ। यहाँ पर सीटी स्कैन है, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम है, ऑटो एनालाइजर है, पेसमेकर। हम आपसे अपेक्षा करते हैं कि तीन तो आपको पता ही होगा। पेसमेकर मैं आपको पढ़ा चुका हूँ कि ये क्या करेगा, हृदय का पता लगाएगा, ठीक है, सॉरी हृदय का पता नहीं लगाएगा। पेसमेकर जो है वो हृदय की गति का क्या करता है, नियंत्रण करता है, ठीक है। आपको मैंने इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम बताया है, ठीक है। अब ये कहाँ तक हुआ है, वो सही प्रकार से वो विद्युत आवेग को भेज रहा है, ये इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम बताएगा। सीटी स्कैन क्या करेगा, सीटी स्कैन जो है शरीर की असमानता के लिए होता है, ठीक है। तो ए का क्या हो गया चार, ए का चार हो गया, बी का क्या हो गया तीन हो गया, बी का तीन हो गया, डी का एक हो गया, ऑप्शन नंबर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर डी हमारा सही हो जाएगा, ठीक है। ऑटो एनालाइजर क्या है, ऑटो एनालाइजर जैव रासायनिक तत्वों की जाँच में किया जाता है। सीटी स्कैन से संबंधित याद रखना इसका पूरा नाम है ना, इसका पूरा नाम होता है कंप्यूटेड टोमोग्राफी, ठीक है। कंप्यूटेड टोमोग्राफी इसका पूरा नाम होता है, कंप्यूटेड टोमोग्राफी इसका पूरा नाम होता है किसका, सीटी स्कैन का। तो याद रखना यह भी सवाल पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर चलते हैं ग्यारह। क्वेश्चन नंबर ग्यारह दिया गया है कि मस्तिष्क को ऑक्सीजन तथा पोषण प्रदान करने वाली, ऑक्सीजन तथा पोषण प्रदान करने वाली झिल्ली का नाम क्या है, ठीक है, झिल्ली का नाम क्या है या कौन ऑक्सीजन और पोषण प्रदान करती है, ड्यूरामेटर, मेनिंजस या पायामेटर या फिर इनमें से कोई नहीं, या इनमें से कोई नहीं। ध्यान से समझने का प्रयास करिएगा। हमने आपको पीछे क्या बताया, हमने आपको पीछे बताया कि ये जो ब्रेन है, इस ब्रेन को सुरक्षा प्रदान करने वाली जो झिल्ली होती है, इसी झिल्ली को हम मेनिंजस कहते हैं। इसी झिल्ली को हम क्या कहते हैं, इसी झिल्ली को हम मेनिंजस कहते हैं। अब मेनिंजस झिल्ली जो है यह तीन परतों में बटी होती है। कोई भी झिल्ली कितनी भी पतली क्यों ना हो, उसके तीन परत पाए जाएँगे, एक ऊपर की तरफ, एक नीचे की तरफ और एक मध्य। तो ऊपर की तरफ जो होता है उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं ड्यूरा मैटर, ठीक है। इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं ड्यूरा मैटर। और जो मध्य में होता है उसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं एरेक्नाइड। इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं एरेक्नाइड। और लास्ट में जो होता है उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं पाया मैटर। उसको हम क्या कहते हैं, पाया मैटर। तो ऑक्सीजन तथा पोषण, मस्तिष्क को ऑक्सीजन तथा पोषण, मस्तिष्क को ऑक्सीजन तथा पोषण प्रदान करने वाली जो झिल्ली होती है उस झिल्ली को हम क्या नाम देते हैं, उस झिल्ली को हम पाया मैटर कहते हैं। तो उत्तर हमारा सही क्या होगा, सही उत्तर होगा हमारा पाया मैटर। और यह है क्या, तो आप बोलेंगे यह मेनिंजस, यह मेनिंजस, यह मेनिंजस झिल्ली की सबसे निचली परत होती है। मेनिंजस झिल्ली की सबसे निचली परत होती है। मेनिंजस झिल्ली की सबसे निचली परत क्या नाम क्या है? पाया मैटर होता है, पाया मैटर होता है। क्वेश्चन नंबर 12 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 12 क्या दिया गया है? क्वेश्चन नंबर 12 दिया गया है कि केंद्रीय तंत्रिका तंत्र के अंतर्गत निम्नलिखित में से क्या सम्मिलित नहीं किया जाता है? क्या सम्मिलित नहीं किया जाता है? सेंट्रल नर्वस सिस्टम के अंतर्गत क्या सम्मिलित नहीं किया जाता है? तो सीएनएस, सेंट्रल नर्वस सिस्टम के दो हिस्से होते हैं। कितने हिस्से? दो। पहला हिस्सा होता है ब्रेन, पहला हिस्सा होता है मस्तिष्क, और दूसरा हिस्सा होता है स्पाइनल कॉर्ड। स्पाइनल कॉर्ड यानी कि मेरुरज्जु, यानी कि मस्तिष्क और मेरुरज्जु है, मेरुदंड नहीं है। मेरुदंड का मतलब क्या होता है? मेरुदंड का मतलब होता है रीढ़ की हड्डी। रीढ़ की हड्डी के अंदर होता है मेरुरज्जु। स्पाइनल कॉर्ड हमारा वर्टिब्रल कॉलम के क्या होता है? नीचे होता है। वर्टिब्रल कॉलम के क्या होता है? अंदर होता है, समाया होता है। तो मेरुदंड नहीं है। ए और बी सही उत्तर होगा, ठीक है, ए और बी सही उत्तर होगा, ठीक है, इसको बना लीजिएगा ए तथा बी, ठीक है, इसको बना लीजिएगा ए तथा बी, ए तथा बी हमारा सही उत्तर होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12 के बाद क्वेश्चन नंबर 13। क्वेश्चन नंबर 13 दिया गया है कि मानव शरीर पर संतुलन तथा समन्वय स्थापित किया जाता है। तंत्रिका तंत्र, कंकाल तंत्र, अंतःस्रावी तंत्र या ए या सी दोनों। यानी कि हमारे शरीर के विभिन्न अंगों के मध्य में जो कोऑर्डिनेशन होता है, जो समन्वय होता है, वह नियंत्रित किस तंत्र के द्वारा किया जाता है। तो याद रखना इसमें दो तंत्र सर्वाधिक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। एक है हमारा तंत्रिका तंत्र, एक है हमारा तंत्रिका तंत्र और दूसरा है हमारा अंतःस्रावी तंत्र। दोनों के द्वारा नियंत्रित किया जाता है। तंत्रिका तंत्र में सर्वाधिक महत्वपूर्ण भूमिका कौन निभाता है? ब्रेन निभाता है। और अंतःस्रावी तंत्र में हार्मोन निकालते हैं, ठीक है, कौन से हार्मोन? हार्मोन याद रख लेना, हमारे शरीर की विभिन्न गतिविधियों में हार्मोन की भी अपनी एक बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। हमें कब गुस्सा आएगा, हमें कब किसी से प्यार होगा, ये हार्मोन ही डिसाइड करता है, है ना। तो इसी वजह से याद रख लेना, हार्मोन और तंत्रिका तंत्र ये दोनों मिलकर यह हमारे शरीर पर संतुलन स्थापित करते हैं। इसी वजह से विज्ञान की एक अलग शाखा ही बना दिया गया और उस शाखा का नाम क्या है?
उस शाखा का नाम है न्यूरो एंडोक्राइनोलॉजी। न्यूरो एंडोक्राइनोलॉजी, ठीक है। इसमें हम क्या करते हैं, इसमें हम इन दोनों शाखाओं का सम्मिलित अध्ययन करते हैं। जब भी हमें मानव शरीर के विभिन्न अंगों के मध्य में समन्वय स्थापित करने वाला विज्ञान चाहिए तो वो विज्ञान का नाम क्या है? न्यूरो एंडोक्राइनोलॉजी। न्यूरो का मतलब क्या होता है? वह तंत्रिका तंत्र से संबंधित है, वह ब्रेन से संबंधित है। और एंडोक्राइनो का मतलब क्या है कि वह अंतःस्रावी ग्रंथियों से संबंधित है, वह हार्मोन से संबंधित है। सही उत्तर हमारा क्या होगा? सही उत्तर होगा हमारा option number D. Next question बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह को देखेंगे। क्वेश्चन नंबर चौदह को देखेंगे और उत्तर करने का प्रयास करेंगे। मानव शरीर की वह कोशिका जिसमें विभाजन की क्षमता सबसे कम पाई जाती है, विभाजन की क्षमता सबसे कम पाई जाती है, है ना? आपने क्या पढ़ा? विभाजन की क्षमता या सबसे तेजी के साथ में रिकवर करने की क्षमता वो यकृत कोशिकाओं में होती है, वह लीवर में होती है, वह यकृत में होती है, लीवर में होती है, जिगर में होती है, जो कि हमारे शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है, अंग नहीं, सबसे बड़ी ग्रंथि की मैं बात कर रहा हूं, ठीक है। यहां पर पूछा गया है सबसे कम, तो सबसे कम होती है तंत्रिका कोशिका। तंत्रिका कोशिका यानी कि तंत्रिका कोशिका में विभाजन सबसे, और याद रख लेना यह जीवन में, यह जीवन में केवल एक बार विभाजित होती है, यह जीवन में केवल एक बार विभाजित होती है, केवल एक बार विभाजित होती है। यह भी बात याद रख लेना, यह भी सवाल के रूप में पूछा जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह के बाद क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह को ध्यान से पढ़ने का प्रयास करिएगा। मास्टर ऑफ मास्टर ग्रंथि किसे कहते हैं? मास्टर ऑफ मास्टर ग्रंथि किसे कहते हैं? तो आप जानते हैं कि मास्टर ग्लैंड कौन है, आप जानते हैं कि मास्टर ग्लैंड कौन है। मास्टर ग्लैंड तो है पीयूष, है ना। मास्टर ग्लैंड कौन है? पीयूष ग्रंथि है, पीयूष ग्रंथि है। इस मास्टर का मास्टर कौन है? ठीक है, मास्टर ऑफ मास्टर कौन है, यानी कि मास्टर ऑफ मास्टर कौन है, यानी कि प्रिंसिपल कौन है, तो याद रख लेना वह है हाइपोथैलेमस। कौन है? हाइपोथैलेमस। मैंने आपको क्या बताया, हार्मोन नियंत्रण पर भी कौन भूमिका निभाएगा? हार्मोन नियंत्रण पर भी ये हाइपोथैलेमस ही भूमिका निभाएगा। तो हाइपोथैलेमस के विषय में याद रख लेना, यह हमारे शरीर में हार्मोन के नियंत्रण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, पंद्रह के बाद सोलह।
क्वेश्चन नंबर सोलह दिया गया है, मनुष्य के मस्तिष्क के सर्वाधिक विकसित हिस्सा कौन सा होता है? सर्वाधिक विकसित हिस्सा मस्तिष्क का पूछा गया है कि मस्तिष्क का सर्वाधिक बड़ा हिस्सा कौन सा होता है। याद रख लेना, मैंने आपको बताया था अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क और पश्च मस्तिष्क, तीन हिस्सों में मस्तिष्क हमारा बटा होता है, ठीक है, तीन हिस्सों में हमारा मस्तिष्क बटा होता है। और आपको मैंने बताया है कि उसमें कई ढेर सारे हैं। अग्र मस्तिष्क में सेरिब्रम आता है, थैलेमस आता है, हाइपोथैलेमस आता है, और ये पश्च मस्तिष्क का हिस्सा है जिसको सेरिबेलम कहते हैं। अगर आपको याद हो तो मैंने आपको बताया था यह संतुलन स्थापित करेगा। सेरिबेलम का कार्य क्या है? संतुलन स्थापित करना, संतुलन स्थापित करना। थैलेमस का कार्य क्या होता है? यह ठंडा, यह गर्म, यह दर्द की अनुभूति कराएगा। और हाइपोथैलेमस के विषय में हमने आपको बताया था यह भूख, यह प्यास, यह हार्मोन नियंत्रण, यह ताप नियंत्रण, इन सब में महत्वपूर्ण भूमिका कौन निभाएगा? हाइपोथैलेमस। और साथ ही साथ इसी को मास्टर ऑफ मास्टर ग्लैंड भी कहा जाता है, यह भी मैंने बताने का प्रयास किया। यहां पे सवाल पूछा गया मस्तिष्क का सर्वाधिक विकसित हिस्सा कौन सा है? सेरिब्रम। नहीं याद है क्या? पीछे चार्ट हम चलते हैं, चार्ट पे हमने आपको बताया था कि सेरिब्रम सबसे बड़ा हिस्सा है। कितना बड़ा हिस्सा है? दो बटा तीन हिस्सा। अकेले कौन कवर करता है? सेरिब्रम। सबसे विकसित हिस्सा कौन है? सेरिब्रम। सबसे बड़ा हिस्सा कौन है? सेरिब्रम, ठीक है। हमारे मस्तिष्क का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा कौन है? सेरिब्रम, है ना। क्यों? क्योंकि यही तो बुद्धिमत्ता, स्मृति और चिंतन का केंद्र होता है। एक बार सवाल घुमाकर पूछ दिया था कि एक व्यक्ति एक्सीडेंट कर जाता है, उसके शरीर में मस्तिष्क में चोट लगती है जिससे उसका स्मृति खो जाता है, यानी कि अब उसको याद नहीं है कि वो कौन है, वह लोगों को पहचान भी नहीं पा रहा है, तो उसके मस्तिष्क का कौन सा हिस्सा प्रभावित हुआ है? आप उत्तर करेंगे सेरिब्रम, क्योंकि यही तो स्मृति का केंद्र है, यही तो आपको बता रहा है कि दो प्लस दो चार होता है और दो गुणे दो भी चार होता है, तो ये आपको समझ में आना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं, अगले सवाल पर। अगला सवाल यह है कि स्वायत्त तंत्रिका तंत्र की खोज किसने किया था? स्वायत्त तंत्रिका तंत्र की खोज, ठीक है, लैंगली ने किया था या मार्शल हॉल ने किया था या लुई पाश्चर ने किया था या इनमें से कोई नहीं? सही उत्तर क्या होगा? स्वायत्त तंत्रिका तंत्र, यानी कि जिसको ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम कहते हैं, या इसे ए एन एस हमने कहा था। हमने आपको बताया था कि तीन प्रकार के तंत्रिका तंत्र होते हैं, एक सी एन एस, दूसरा पी एन एस और तीसरा ए एन एस, ठीक है। पहला क्या है? सी एन एस, दूसरा क्या है? पी एन एस और तीसरा क्या है? ए एन एस, है ना। तो ए एन एस की बात किया रहा है कि ए एन एस की खोज किसने किया था? ए एन एस की खोज करने वाले वैज्ञानिक का नाम है लैंगली, ठीक है, लैंगली। ए एन एस को ऑटोनोमिक क्यों कहते हैं? ए एन एस को स्वायत्त तंत्रिका तंत्र के अंतर्गत क्यों रखा जाता है? क्योंकि यह अपने निर्णयों को लेने में खुद सक्षम होता है। यह बेसिकली हार्मोन से मिलकर कार्य करता है। यह बेसिकली क्या होता है? हार्मोन से मिलकर कार्य करता है। हार्मोन इसमें क्या करता है? इसमें हार्मोन सहायता करता है। और आपको यह पता होना चाहिए, आपको मैंने बताया है कि स्वायत्त तंत्रिका तंत्र यह दो हिस्सों में बटा होता है। एक को हम क्या बोलते हैं? एक को हम बोलते हैं अनुकंपी, एक को हम बोलते हैं अनुकंपी और दूसरे को हम क्या बोलते हैं? दूसरे को हम बोलते हैं परानुकंपी। दूसरे को हम क्या बोलते हैं? दूसरे को हम बोलते हैं परानुकंपी। अनुकंपी मैंने बताया है आपको, जब व्यक्ति संकट की स्थिति में होता है, जब व्यक्ति भय की स्थिति में होता है, जब व्यक्ति दुख की स्थिति में होता है, जब व्यक्ति गुस्से की स्थिति में होता है, तो उसके शरीर में होने वाली जो क्रिया होती है उस क्रिया को अनुकंपी तंत्रिका तंत्र कहते हैं। और जब खुशी की बात हो, है ना, खुशी की बात हो, प्यार की बात हो, तो उस समय शरीर में होने वाली जो क्रिया होती है परानुकंपी। जैसे संकट आया, हमारे सामने शेर आ गया, अब हमारे नेत्र की पुतली फैल जाएगी, हृदय का धड़कन बढ़ जाएगा, लार का बनना बंद हो जाएगा, पाचक एंजाइम जो है निष्क्रिय हो जाएंगे, पसीना निकलने लगेगा, है ना। तो ये जितनी भी एक्टिविटीज हो रही हैं ये सब हार्मोन के कारण हो रही हैं। उस समय एक विशेष प्रकार का हार्मोन स्रावित होने लगता है और उसी समय होने वाली जो भी क्रियाएं होती हैं उन क्रियाओं को अनुकंपी तंत्रिका तंत्र के अंतर्गत रखा जाता है। तो अनुकंपी तंत्रिका तंत्र की घटना कब होती है? जब संकट, भय, दुख या गुस्से की स्थिति में होते हैं, तब ये सारी की सारी एक्टिविटीज आपकी बॉडीज में होती हैं, ठीक है। मार्शल हॉल से संबंधित मैंने आपको बताया था कि गलती नहीं करेंगे, इन्होंने प्रतिवर्ती क्रिया की खोज किया था, है ना। प्रतिवर्ती क्रिया, है ना, किसके द्वारा संचालित किए जाते हैं? स्पाइनल कॉर्ड के द्वारा, यानी कि मेरुरज्जु के द्वारा, मेरुरज्जु के द्वारा, स्पाइनल कॉर्ड के द्वारा जो है मार्शल हॉल ने बताया था कि प्रतिवर्ती क्रिया उत्पन्न होती है, ठीक है। लुई पाश्चर का नाम तो बहुत बड़ा नाम है विज्ञान के क्षेत्र में, इन्हें सूक्ष्म जैविकी का पिता भी कहा जाता है, ठीक है, सूक्ष्म जैविकी का पिता भी कहा जाता है। लुई पाश्चर ने पाश्चुरीकरण की खोज किया था। लुई पाश्चर ने रेबीज के टीके का आविष्कार भी किया था, है ना। आपको पता होना चाहिए कि रेबीज के टीके का आविष्कार किसने किया था?
तो लुई पाश्चर ने किया था। इन्हीं को सूक्ष्म जैविकी विज्ञान का पिता भी कहा जाता है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाँ, एक बात और, तीन बातें याद रख लेना लुई पाश्चर संबंधित, ठीक है। एक किण्वन की क्रिया किसने बताया था? लुई पाश्चर ने। एक पाश्चुरीकरण की क्रिया किसने बताया था? लुई पाश्चर ने। और एक रेबीज के टीके का आविष्कार किसने किया था? लुई पाश्चर ने। ये तीन नाम तो आपको जानने ही चाहिए, ये सवाल पूछा जाता है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 18, कपालीय परिधीय तंत्रिका तंत्र की संख्या कितनी होती है? तो पीछे मैंने आपको बताया है कि जो मेरुरज्जु से निकली होती है उनको मेरुरज्जुीय तंत्रिका तंत्र कहते हैं, और जो कपाल जो की ब्रेन से निकली रहती है उनको कपालीय तंत्रिका तंत्र कहते हैं। और इन्हीं दोनों से, यानी कि कपालीय, यानी कि कपालीय और मेरुरज्जीय, मेरुरज्जु से ही मिलकर हमारा परिधीय तंत्रिका तंत्र बना होता है। इन्हीं से मिलकर हमारा परिधीय तंत्रिका तंत्र बना होता है। परिधीय तंत्रिका तंत्र बोले तो पेरिफेरल नर्वस सिस्टम, बोले तो पेरिफेरल नर्वस सिस्टम। मैंने आपको बताया है कि कपाल से यानी कि ब्रेन से कितनी कोशिकाएं निकलती हैं, तो 12 जोड़ी निकलती हैं। कितनी निकलती हैं? 12 जोड़ी। और मेरुरज्जु से कितनी निकलती हैं, तो मेरुरज्जु से निकलती हैं 31 जोड़ी। मेरुरज्जु से कितनी निकलती हैं, तो मेरुरज्जु से निकलती हैं 31 जोड़ी, ठीक है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? सही उत्तर होगा कपालीय तंत्रिका तंत्र में 12 जोड़ी, ठीक है, 12 जोड़ी। क्वेश्चन नंबर चलते हैं 19 पर। क्वेश्चन नंबर 19 में लिखा गया है कि पूर्ण मस्तिष्क कुल ऑक्सीजन का लगभग कितना प्रतिशत हिस्सा उपयोग में लाता है? मस्तिष्क कुल जो है ऑक्सीजन का लगभग कितना प्रतिशत, तो अभी मैंने पीछे बताया है कि लगभग 20 प्रतिशत हिस्सा, लगभग 20 प्रतिशत हिस्सा, क्योंकि हमारा शरीर, अच्छा इसके बाद हृदय याद रख लेना, हृदय भी लगातार कार्य करता है, हृदय भी लगातार इसको ऊर्जा की जरूरत होती है, और ऊर्जा का सोर्स, ऊर्जा का माध्यम एक ही है कि ऑक्सीजन जब तक ग्लूकोज को विखंडित नहीं करेगा, जब तक ग्लूकोज को जलाएगा नहीं, तब तक हमें ऊर्जा प्राप्त होने वाली नहीं है। तो ये क्या करता है, याद रख लेना, हमारे पूर्ण मस्तिष्क में कुल ऑक्सीजन जितना भी हम ग्रहण करते हैं, कितना ग्रहण करते हैं, 21% ग्रहण करते हैं, कितना बाहर करते हैं, 17% बाहर कर देते हैं, कितना उपयोग में लाते हैं, 4% उपयोग में लाते हैं। तो उस 4% को अगर 100% में कन्वर्ट कर दिया जाए तो लगभग 20% हिस्सा याद रख लेना वह हमारे मस्तिष्क के द्वारा उपयोग में लाया जाता है, क्योंकि हम उपयोग भी तो करते हैं मस्तिष्क। हम खाली बैठेंगे तो हम दूसरे के विषय में बातचीत करेंगे, दूसरे के विषय में बात करेंगे, दूसरे के विषय में विचार करेंगे, और जब काम करते हैं खुद का तब अपने समय में, अपने संबंध में हम विचार करते हैं। तो कुल मिलाकर हमारा मस्तिष्क लगातार कार्य करता है, है ना। सोते भी हैं तब भी हम सपने में किसी न किसी को याद ही करते रहते हैं।
उसमें भी हम कुछ ना कुछ खुरापात ही करते रहते हैं। फ़िलहाल तो आपको ये बात याद होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन कि तंत्रिका तंत्र की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई किसे कहते हैं? नेफ्रॉन, न्यूरॉन, प्लूरा या कोशिका? तो मैंने आपको इसके संबंध में बताया है और <clears throat> मैंने ये भी बताया है कि आपको ये पता होना चाहिए, ठीक है? मैंने आपको ये भी बताने का प्रयास किया है कि ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है? अगर क्वेश्चन ये पूछा गया क्या कि जीवन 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 की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई, जीवन की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई कौन है? जीवन की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई कौन है? तो आप बोलेंगे कोशिका। अगर क्वेश्चन बनेगा कि फेफड़े फेफड़े की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई कौन है? क्रियात्मक इकाई कौन है? तो आप बताएँगे प्लूरा। <coughs> अगर पूछा जाएगा तंत्रिका तंत्र तंत्रिका तंत्र की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई कौन है? तो न्यूरॉन। और अगर पूछा जाए वृक्क, यानी कि किडनी, यानी कि गुर्दा की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई कौन है? तो आप उत्तर क्या करेंगे? नेफ्रॉन। चूँकि तंत्रिका तंत्र के संबंध में क्वेश्चन पूछा गया है तो तंत्रिका तंत्र के संबंध में क्वेश्चन पूछा गया है तो सही उत्तर हमारा क्या होगा? सही उत्तर होगा हमारा न्यूरॉन, ठीक है? तो न्यूरॉन हमारा क्या हो जाएगा? सही उत्तर होगा, ठीक है? तो ये 20 प्रश्न थे आज तंत्रिका तंत्र में, और आशा करूँगा कि इन 20 प्रश्नों की सहायता से आपने बहुत अच्छे तरीके से रिवीजन का कार्य किया होगा, ठीक है? इसमें मैंने जितने भी डायमेंशन से क्वेश्चन बन सकते थे, उन सारे डायमेंशन के क्वेश्चन को करवाने का प्रयास किया है। और आपने देखा होगा कि इस छोटे से चैप्टर को मैंने बहुत अच्छे तरीके से खंगालने का प्रयास किया। आपके सुझाव आमंत्रित हैं। क्लास के उपरांत आप ज़रूर कमेंट्स बॉक्स में जाकर अपने प्रतिक्रिया ज़रूर दीजिएगा कि क्लास आपको अच्छी लग रही है या नहीं लग रही है, या कुछ और आप परिमार्जन चाहते हैं, तो निश्चित रूप से आपका सुझाव हमारे लिए एटीपी का कार्य करता है है ना, ऊर्जा का कार्य करता है। मैंने बताया है ना कि कोशिकीय ईंधन के रूप में क्या होता है, ग्लूकोज, लेकिन जब वही ग्लूकोज जलता है तो एटीपी बनता है, ऊर्जा, और उसी ऊर्जा के अनुसार कोशिकाएँ कार्य करती हैं। तो हमारा शरीर भी क्या है, कोशिकाओं से मिलकर बना है, और वो तब तक कार्य करता रहेगा जब तक उसके पास में एटीपी है, जब तक उसके पास में ऊर्जा है। तो आपका ये कमेंट, आपका यह सुझाव हमारे लिए एटीपी की तरह है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।
स्केलेटन सिस्टम, कंकाल तंत्र के 206 हड्डियों को हम 25 क्वेश्चन के माध्यम से तोड़ने का प्रयास करेंगे और पूरा का पूरा क्वेश्चन की तरह से हम आप देखेंगे कि बहुत बेहतरीन तरीके से वहां पे एनालिसिस कर कर हम 206 हड्डियों को वहीं पर याद कराएंगे। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। थैंक यू, नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। जय हिंद।